नमस्कार दोस्तों, जय भोलेनाथ। तो आज है तेईस मई और तेईस मई को मैं निकल रहा हूँ तुंगनाथ ट्रिप पे। तो पहला एक एक करके दिन ब दिन पाँच दिन की ट्रिप है, तो हर दिन का व्लॉग मैं आपको दिखाने वाला हूँ, पूरी ट्रिप कैसी रही। और आप भी अगर जाना चाह रहे हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और जिससे कि वीडियो ये खो ना जाए। और मैं एक डॉग ट्रेनर हूँ, तो मेरी डॉग ट्रेनिंग से जुड़ी लाइफ कैसी रहती है वो मैं वीडियोज़ में अपलोड करता हूँ, तो आपको बहुत सारा कुछ मिलने वाला है। तो चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मिलेंगे। अब सारी तैयारियां मैंने कर ली हैं चलने की एक दिन पहले। अगर किसी भी ट्रिप पे निकलते हो आप तो सबसे पहले एक लिस्ट कर लो क्या क्या सामान आपको ज़रूरी है। तो जो जो सामान मैंने ज़रूरत है पूरी लिस्ट बना के रख ली है। सारी चीज़ें पैक हो चुकी हैं। मेरा बैग में ये टैंक बैग है, इसमें सारी चीज़ें जो अपने कपड़े से लेके हर चीज़ मैंने इसमें ही रख ली है। और कुछ जो ज़रूरी चीज़ छोटा सा बैग है मेरे पास, क्योंकि सफ़र में सामान और दिल में अरमान हमेशा कम से कम हो, इसलिए छोटे छोटे बैग बनाए हैं। और सेफ्टी के हिसाब से ये मेरे राइडिंग गियर्स हैं, ये नीज़ के लिए है और ये ग्लव्स और ये वाले एल्बो के लिए, एल्बो कवर, तो ये मैंने डाल लिए है। और हेलमेट अपना लगा के जाऊंगा मैं। तो सारी चीज़ें रेडी होके अब निकल जाऊंगा। कल ही मैंने सारी चीज़ें पैक कर ली थी, तो अभी सुबह नाश्ता करके आलू के पराठे खा के फिर मैं निकलता हूँ। और यार देखो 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 मुन्ना उठ के आ गया। अच्छा उसकी टीवी बंद हो गई होगी, देखो बजे उठ गया था ये भी। और शौभिक ये देख रहा छोटी छोटी गैयाँ, और ये रो नहीं। तो अभी मैं खा रहा हूँ दही और पराठे। दही पराठे खा के मैं निकल जाऊँगा। और ये नवाब देखो कैसे सुबह सुबह उठ के टीवी देख रहे हैं, एफ फॉर फन और पता नहीं क्या क्या, A for apple, B for ball. तो अभी मेरा सात बजे निकलने का प्लान है, तो पौने सात बज चुका है, तो उम्मीद है निकल जाऊँगा। बस नाश्ता करके बस निकलना है।
मुन्ना टाटा, आप पाँच दिन बाद मिलेंगे। पूरा सारे सामान सारे गियर्स पहन के भी, और फिर अभी निकलता हूँ। हाँ हाँ जैकेट रख लिया यार, गर्म कपड़े रख लिए हैं, मैं सब कुछ इंतजाम कर लिया। वहाँ का मौसम देख के हिसाब से ही करा है। ओफो नमस्ते, जय श्री राम, जय भोलेनाथ, बाय बाय बाय। अभी मैं बैठा रहा था इसको गाड़ी पे, गाड़ी पे नहीं बैठ रहा था। ये तो पहली बार है कि गाड़ी पे नहीं बैठना चाह रहा है ये। ओहो बाय बाय बाय, पापा से बाय कर रहे हैं, बाय।
तो अब मैंने ये अपनी जर्नी स्टार्ट की है। तो सबसे पहले हर हर महादेव। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा भाई, ये तो वीडियोस बनाते रहते हैं। बाकी इस बार तो मौका है, भोले बाबा के दर्शन करने जाते हैं तो जा रहे हैं, तो सोचा कि आपको भी दिखा दें वहाँ। तो चलिए फिर सैटेलाइट से स्टार्ट किए मैंने बरेली से। अगर बरेली से आप जुड़ रहे हो हमारे साथ तो पाँच दिन की ट्रिप में पूरा आनंद लीजिएगा इसका, और भोले बाबा के दर्शन कीजिएगा भोलेनाथ के। आपको तुंगनाथ महादेव की यात्रा पे निकला हूँ, तो बीच में जितने भी जगह ये आ रही हैं, तो सबसे पहले Haridwar होते हुए जाऊँगा। तो पहला मेरा
जो आज पहुंचने का है Haridwar तक, उसके ऊपर के दोस्त है दूसरा, वो वहाँ मिलेगा, जिसकी मैं ये बाइक बुलेट लेके जा रहा हूँ, अपनी जावा पैराक नहीं लेके जा रहा हूँ, क्योंकि वहाँ बैठने का थोड़ा उसमें प्रॉब्लम है, क्योंकि हम लोग एक ही बाइक से निकलने वाले हैं वहाँ से। तो अब हमें एग्ज़िट पे, बरेली के एग्ज़िट पे, झुमका सिटी बरेली, ये देखिए सामने झुमका झुमका चौराहा है ये। और अगर आप दिल्ली हाईवे से आ रहे हो तो ये आपके लिए एंट्री है। तो ये ये आ गए दिल्ली हाईवे पे, और मैं जाके जो सीधा पहले ब्रेक लूँगा, बीच में रामपुर पड़ेगा, रामपुर के बाद सीधा मुरादाबाद रुकूँगा मैं जाके, एक थोड़ी देर का ब्रेक लूँगा, पाँच सात मिनट का, वहीं कहीं खड़े होके, और उसके बाद फिर मैं आगे चलूँगा। ये आ गया फीस गेट फतेहगंज का। मुरादाबाद भी क्रॉस कर चुका हूँ मैं अभी, क्योंकि गाड़ी स्पीड में थी और थोड़ा इतना थकान भी नहीं लगी, तो सीधे मैंने पार कर दिया और फिर जोया पहुँचने वाला हूँ अब मैं। तो रामपुर क्रॉस, सामने ये है गन्ने का रस, यहाँ निकल रहा है ये। हाँ, ये एक गिलास रस पीते हैं और इसी बहाने रेस्ट भी हो जाएगा, फिर आगे निकलते हैं। निकाल दो भैया गन्ने का रस, गन्ने का रस एक गिलास निकाल दो, ये वाला, उधर वाला जो है थोड़ा बड़ा, हाँ ठीक है। जय भोले। दस पैंतीस हो गया और मैं पहुंच गया ये मुरादाबाद से आगे। अब जोया यहाँ से दस बारह किलोमीटर ही रह गया, ज़्यादा नहीं है। अब मैं पहुँचूँगा, खोलना पड़ेगा इसको, पूरी तरीके से पैक है, डाल देना यार इस।
पूरी खाली हो गई यार, भर दो इसमें पेट्रोल जितना आएगा।
फुल करना है इसको,
हाँ फुल करना है इसको, थोड़ा सा खाली रखना फुल से।
लीटर फीड करना पड़ता है।
हाँ लीटर में लीटर
एस वॉल्यूम तो है नहीं इसके लिए।
टंकी आ जाएगी।
चलो जितना भी आएगा। बैग को रख लेते साइड।
बैग नहीं, ये बंधा हुआ है इस पर, ऐसे मुश्किल से खोला है, फिर चिपकाना पड़ेगा।
वो तो नहीं आ रहा।
चंदन वन इस जगह से गुजरना है। देखो हाईवे कितने बढ़िया, दोनों तरफ पेड़ हैं, ऐसे हाईवे हो तो बढ़िया रहता है। अब ये थोड़ा ही कि बस जब हाईवे हाईवे सब में कंक्रीट बिछी पड़ी है और सब में ये गर्मी गर्मी, कहीं रुकने की छाया नहीं, जिसको मन हो जहाँ चाहे रुक जाए। हाईवे पे कोई प्रॉब्लम है तो ऐसे होने चाहिए। हम लोग आए दिन पेड़ काटते जा रहे हैं और बस उसको बोल रहे हैं तरक्की हो रही है, विकास हो रहा है, तो डेवलपमेंट थोड़ा ये है, विनाश की तरफ जा रहे हैं, विकास की तरफ नहीं। घबराने का कोई दिक्कत ही नहीं है। चलो then thank you, ठीक है ठीक है then. अब अभी मैं नजीबाबाद नहीं पहुंचा हूँ, यहाँ से करीब सिक्सटी फोर या सिक्सटी थ्री किलोमीटर बचा हुआ है Haridwar, और मैं रुका भी ज़्यादा नहीं हूँ। तो इस ट्रिप पे एक तरीके से सोलो पे अपना पहली बार मैंने इतनी लंबी राइड की है और पेसेस टेस्ट भी हो गया कि कितना दूर चला सकता हूँ मैं अकेले कैसे। वो यहाँ एक सैनी ढाबा है रास्ते में, गंगा कैनाल रोड से आया हूँ शॉर्टकट से। भूख लग रही है बहुत तेज़, अब चलते चलते कुछ खा लें। पेट भर गया, खाना खा लिया, थोड़ा रेस्ट भी हो गया, ये तगड़ा ब्रेक हुआ। और यहाँ से केवल थर्टी फाइव किलोमीटर दूर है Haridwar. तो मैं यहाँ से अब निकल रहा हूँ खाना खा के, पेट पूजा हो गई, अब भोलेनाथ की पूजा होगी। जय भोलेनाथ।
उफ, मज़ा आ रहा है मगर अकेले। सुबह से चला हुआ हूँ और कंटिन्यू चलना ही है बस, चल चलते रहो चलते रहो। बहुत सारे टूरिस्ट देखो रास्ते में रुक रहे हैं। ये रिवर वाला ना, गंगा रिवर कैनाल है ये, इसके लोग ये वाला शॉर्टकट ज़्यादा ले रहे हैं। इसके बराबर बराबर ये एक पूरी गंगा कैनाल है ये बराबर से, तो ये वाला रास्ता चल रहा है। मेन रोड पे भीड़ बहुत चल रही है ना आजकल, तो ये वाला रास्ता ज़्यादा चल रहा है। ये पूरे एंजॉयमेंट के साथ जा रहे हैं इतनी दूर Haridwar के दर्शन करने। जिसको घूमने की दीवानगी होती है वो नहीं देखता क्या सुविधाएं हैं नहीं है जाने के लिए, बस जाना है तो जाना है, कुछ भी मिले। ये नदी के किनारे किनारे का रास्ता है। पीछे देखा था मैंने, बहुत सारी नील गाय थी, बहुत सारी एक जगह पानी पी रही थी। कितनी बढ़िया कैनाल है, साफ़ सुथरी गंगा कैनाल है। गंगा इसी किनारे किनारे चल रहे हैं, गंगा कैनाल के किनारे किनारे। Haridwar जब जाते हैं ना, ये पूरा जंगल जंगल ये रास्ते में पड़ते हैं। ये ये जंगली इलाका लोग देखिए यहाँ लिखा भी है वाइल्ड क्रॉसिंग, मतलब कोई भी जंगली जानवर रास्ता क्रॉस करते हैं रात को और सुबह शाम के टाइम पे, तो बाइक वालों को फिर आने में दिक्कत होती है, इसलिए ऐसे रास्तों को कवर ना करें बिल्कुल भी, क्योंकि यहाँ हाथी भी आते हैं। देखो हाथी यहाँ पर जगह जगह वार्निंग लगी हुई है और कई जगह टाइगर्स भी आते हैं, तो इन चीज़ों को बहुत ध्यान रखना चाहिए कि अगर हम शाम के टाइम जो रास्ता क्रॉस कर रहे हैं तो बीच में जो रास्ते पड़ रहे हैं वो किस तरीके के हैं, जंगली हैं या केवल सड़कों वाले हाईवे हैं। यहाँ गुलदार भी है, जैसे गुलदार प्रभावित क्षेत्र, गुलदार मतलब एक तरीके से जो ये जो बोलते हैं इनको गुलदार, चीते टाइप के होते हैं, तेंदुए टाइप, वो उस तरीके के छोटे छोटे शेर। दूर से अब आपको भी दिखने लगे होंगे सामने पहाड़। तो बस यहाँ से ये उत्तराखंड की पवित्र भूमि में हम लोग प्रवेश कर चुके हैं, हरि के द्वार आ गए हैं Haridwar, और अभी कुछ ही देर में मैं पहुँच जाऊँगा Haridwar, जो Har ki पैड़ी पे Haridwar में कुछ ही देर में मैं पहुँच जाऊँगा, क्योंकि सुबह से ट्रैवल कर रहा हूँ, नौ बजे से घर से चला हूँ और अभी चार बज गया है। Haridwar में समर वेकेशन के चक्कर में देख रहे हो कितना ट्रैफिक है, भीड़ है, गाड़ियों की लाइन लगी हुई है। अगर कार से आ रहे हो आप तो बड़ा अभी से दिख रहा है कितना मुश्किल होने वाली है आगे। मैं अभी Har ki पैड़ी पहुंचने वाला हूँ। वो बच्चा देखो कैमरे को देखो कैसे कर रही है बच्ची गाड़ी के अंदर, देख रही है, हाथ हिला रही है बार बार। हेलो बेटा, हेलो। ये गंगा का फ्लो देखो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। क्रॉस कर रहे हैं यहाँ से।
ये देखो पानी जल बहुत है गंगा में, गंगा नदी में जल ही जल है पूरा भरा हुआ, और बहुत ज़्यादा है, पूरा भरा हुआ चल रहा है इस समय। वो ये देखो ये साइड में कैसे घर हैं लोगों के, पूरा अच्छा खासा जल है गंगा नदी में इस बार, सूखी हुई नहीं है क्योंकि ऊपर बारिश हो रही है ना। तो ये मैं पहुंच गया Haridwar रेलवे स्टेशन। यहाँ पर जो मेरा फ्रेंड है वो वेट कर रहा है, आगे से मुड़ के आते हैं, यहाँ से बंद कर रखा है, यहाँ से निकल जाएंगे, यहाँ से निकल जाएंगे, जहाँ से इन्होंने रिक्शा निकाला। आ गए आ गए आ गए आ गए आ गए। हाँ हाँ, यहाँ पर भैया कोई भी सामान कहीं पे भी कोई निकाले तो सतर्क रहने की बहुत ज़रूरत होती है, कोई भी खींच के कैसे ही भाग जाते हैं यहाँ पे, क्योंकि चोर और ये हाँ चोरों की कमी नहीं है कोई खींचने वालों की, चैन वैन और कुछ भी। आ गया भाई विवेक भाई, हेलो। मैं अभी जा ही रहा था बस निकल के, मैंने कि उधर नहीं खड़ा हूँ यार, बहुत देर हो गई।
अरे भाई की चाय,
तुम्हारी हालत तो मुझसे भी ज़्यादा ख़राब हो रही है, मैं चला के आ रहा हूँ बाइक, कैसे मुँह कर रहे हो
अरे भाई बहुत पैदल चल चल के हाल खराब।
पैदल चल चल के। हाँ हाँ नहीं बस बहुत हो गया। ये कहो ऐसे टाइम से हुआ पंचर, पता चल गया स्टेशन के सामने पंचर हुआ, पता चल गया, तो यहीं बनवा। तो हम हम पहुंच गए पूरा थकने के बाद रूम पे। ऋषिकेश में एक रूम लिया, विवेक भाई की मेहरबानी है, उन्होंने ग्यारह सौ रुपये में एक रूम बुक करा था ऑनलाइन। ऑनलाइन के दोस्ती निकाल ली गलियों में ऐसे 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 घूम के पूरे दुख गए हैं। ये पिछाड़ी पूरी मेरी दुख गई है।
हाय दोस्तों,
चलो अभी गाना सुनवाऊंगा बढ़िया सा बाद में रिलैक्स होके। अभी क्या है कि मैं थक के हालत ख़राब हो गई, तो व्लॉग को यहीं एंड करते हैं। तो पहले दिन हम ऋषिकेश रुकेंगे और फिर कल सुबह निकलेंगे। कितने बजे निकलेंगे अभी कुछ प्लानिंग नहीं है, बट जल्दी निकलेंगे। जब निकलेंगे तो मैं वीडियो डाल दूँगा नेक्स्ट डे की, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अभी थोड़ा बहुत मन है घूमने जाने का, तो कहाँ जाएंगे? वो पीछे नहाने जाएंगे,
हम लोग अभी घाट पे जा रहे हैं नहाने के लिए।
नहाने जाएंगे और वो शॉर्ट में देख लेना। अब इतनी हिम्मत नहीं कि व्लॉग पूरा बनाऊँ मैं तो, ठीक है, और शॉर्ट डाल दूँगा उसका, तो वो देख लेना आप।